हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं राकेश कुमावत, बायोलॉजी लेक्चरर, स्वागत करता हूं आपका आपके पसंदीदा लोकप्रिय education channel R K biology classes Sikar में। तो दोस्तों, आज अपन चर्चा करने वाले हैं बायोलॉजी की जो सीरीज चालू कर रखी थी मैंने एक हज़ार प्लस मोस्ट क्वेश्चनों की, उसमें पार्ट नंबर चार पर चर्चा करते हैं। तो देखिए वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 51, 50 क्वेश्चन मैं पहले करवा चुका हूं, अगर आपने वह नहीं देखे हैं तो चैनल की प्लेलिस्ट में देखिए या डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है वहां पर देख सकते हैं। तो देखिए क्वेश्चन, विलियम हार्वे किसकी खोज के लिए प्रसिद्ध है? श्वसन, रक्त स्पंदन, रक्त परिसंचरण या पाचन। तो चार ऑप्शन में से अगर अपन देखें विलियम हार्वे किसकी खोज के लिए प्रसिद्ध माने जाते हैं, तो वह अपन देखते हैं रक्त परिसंचरण के लिए यह प्रसिद्ध माने जाते हैं। सी ऑप्शन जो होगा वह इसमें सही होगा। विलियम हार्वे के द्वारा रक्त परिसंचरण की खोज की गई थी। अगला क्वेश्चन देखिए 52 नंबर का जो क्वेश्चन है अपना, एंटीजन है। तो एंटीजन क्या है? एंटीबॉडी के विपरीत, एंटीबॉडी का अवशेष, एंटीबॉडी के निर्माण हेतु उत्प्रेरक या एंटीबॉडी का फल। तो एंटीजन क्या होता है दोस्तों? एंटीजन की अगर अपन बात करें ना, तो एंटीजन देखते हैं एंटीबॉडी के निर्माण हेतु जो उत्प्रेरक होता है वही क्या होता है? एंटीजन होता है। सी ऑप्शन अपन मानेंगे इसके लिए सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, 53 नंबर के क्वेश्चन की अपन बात करें, कौन सा अंग रोगाणुओं का विनाश करता है तथा शरीर का पुलिस रक्षक भी कहलाता है? ऑप्शन टॉन्सिल, यकृत, वृक्क और लसिका ऊतक। तो इनमें देखिए स्टूडेंट्स, अगर अपन देखें तो यकृत क्या करता है? रोगाणुओं का विनाश करता है तथा शरीर का क्या कहलाता है? पुलिस रक्षक कहलाता है। बी ऑप्शन सही होगा। इसके अलावा देखिए यकृत में कुफर सेल्स पाए जाते हैं जो रोगाणु को क्या करते हैं? नष्ट करने का कार्य करते हैं। शरीर में टॉन्सिल की लंबाई बढ़ जाने के कारण खांसी भी अपन मानते हैं उत्पन्न होती है, ये भी अपने को पता होना ही चाहिए। टॉन्सिल से संबंधित आपको बता दिया है, तो टॉन्सिल के बारे में ध्यान रखिए कि शरीर में जब टॉन्सिल्स की लंबाई बढ़ती है तो खांसी उत्पन्न होती है।
अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, 54 नंबर का जो अपना क्वेश्चन है, मनुष्य में मादा स्पष्ट युग्मनज का संगठन होता है। तो यह देखिए 22 प्लस एक्स, बाईस प्लस वाई, चौवालीस प्लस एक्स एक्स और चौवालीस प्लस एक्स वाई। तो इनमें से कौन सा सही होगा देखिए दोस्तों यहाँ पर, तो इसमें जो मादा स्पष्ट युग्मनज होता है बाईस प्लस एक्स माना जाता है। चौवन नंबर का जो फर्स्ट है वह बिल्कुल सही होगा। इसमें जो जाइगोट युग्मनज का संगठन टू एन होता है अर्थात चौवालीस प्लस एक्स एक्स अपन मान सकते हैं। तो इसके अंदर अपन मानते हैं कि युग्मनज का संगठन पूछा है, जाइगोट युग्मनज का संगठन टू एन होता है, यहाँ पर टू एन होता है तो अर्थात चौवालीस प्लस एक्स एक्स अपन इसे मानेंगे। तो फीमेल गेमिट एन होता है अर्थात बाईस प्लस एक्स अपन इसे कहते हैं। गेमिट की अगर अपन बात करते हैं तो वह बाईस प्लस एक्स होता है और यहाँ पर अगर तो इसमें जो सही आंसर होगा वह अपन देखेंगे कि चौवालीस प्लस एक्स एक्स जो है वह सही होगा। युग्मनज की यहाँ पर बात की जा रही है, युग्मक की बात की जाए तो बाईस प्लस एक्स होगा। चौवालीस प्लस एक्स वाई पुरुष में युग्मनज हो जाएगा और बाईस प्लस वाई पुरुष में युग्मक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, फिर पचपन नंबर का जो अपना क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। टर्नर सिंड्रोम होता है X O, X X, X X Y या एक्स वाई वाई। तो टर्नर सिंड्रोम जो होता है वह क्या होता है? तो टर्नर सिंड्रोम की संख्या अपन माने तो कितनी होती है? पैंतालीस होती है। टर्नर सिंड्रोम में गुणसूत्र संख्या पैंतालीस। तो इसमें अपन देखते हैं चौवालीस, एक अक्स और एक शून्य अपन मान सकते हैं, यानी कि अनुपस्थिति। तो चौवालीस प्लस अक्स होने के कारण यह क्या होती है, एक प्रकार की फीमेल होती है और इसमें शारीरिक विकास नहीं हो पाता है, स्तन ग्रंथियों का अभाव होता है, आवाज़ मोटी होती है और जनन क्षमता नहीं होती है। तो यहाँ पर एक्स ओ जो है ए ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। अब इसी के अलावा देखिए यहाँ पर अपने एक और दे रखा है ये एक्स एक्स वाई वाला, तो ये क्या होता है, ये क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम होता है। इसमें क्रोमोसोम की संख्या कितनी हो जाती है, फोर्टी सेवन हो जाती है, सैंतालीस होती है। यह एक प्रकार का नर होता है, इसके कुछ लक्षण मादा से मिलते हैं। स्तन ग्रंथि का विकास होता है, आवाज़ सुरीली होती है और जनन क्षमता का क्या होता है, अभाव पाया जाता है।
अगला क्वेश्चन देखिए 56 नंबर, हीमोफीलिया रोग होता है तो ऑप्शन आनुवंशिकी तथा लिंग संलग्न, कैल्शियम की कमी से, रुधिर की कमी से और उपयुक्त में से कोई नहीं। हीमोफीलिया जो रोग होता है ना वह अपन मानते हैं किसके कारण होता है, तो वह आनुवंशिकी तथा लिंग संलग्न अपन मान सकते हैं कि यह रोग होता है, लिंग संलग्न रोग माना जाता है। कि इसके अलावा जो दूसरा कैल्शियम की कमी से अगर देखें तो हड्डी और जो दांत होते हैं ना वह क्या होते हैं, कमज़ोर होते हैं। रुधिर की कमी से माने तो एनीमिया रोग होता है। अगला क्वेश्चन देखिए 57, पिता ए रुधिर वर्ग और माता बी वर्ग की हो तो इनकी संतानों में कौन सा रुधिर वर्ग संभव होता है? पिता अगर ए ब्लड ग्रुप, माता बी ब्लड ग्रुप की हो तो संतानों में अपन कहेंगे ए, बी, ओ और ए बी, चारों जो ब्लड ग्रुप है वह क्या हो सकते हैं, संभव हो सकते हैं। और इसका डिटेल से अगर वीडियो देखना हो तो आप मेरे चैनल में जाकर ब्लड ग्रुप का वीडियो देख सकते हैं, उसमें मैंने अच्छे प्रकार से समझाया कि किस प्रकार से ब्लड ग्रुप है ज्ञात करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए अट्ठावन नंबर का क्वेश्चन, श्वेत क्रांति नाम संबंधित है के Rangarajan, Verghese Kurien, M S Swaminathan, J V Narlikar. तो श्वेत क्रांति जो संबंधित है ना उसके जनक माने जाते हैं वर्गीस को अपन मानते हैं। वर्गीस कुरियन जो है वह श्वेत क्रांति के जनक है और यह दुग्ध उत्पादन से संबंधित क्रांति है। अगला क्वेश्चन देखिए 59, आर एच कारक के खोजकर्ता कौन है? रिसस, लैंडस्टीनर, विनर या लैंडस्टीनर और विनर दोनों। तो आर एच कारक के खोजकर्ता की अगर अपन बात करें तो वह कौन है? लैंडस्टीनर तथा विनर को अपन मानते हैं आर एच कारक के खोजकर्ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 60 नंबर, सूत्री विभाजन के बीच किस अवस्था में
यार हमारे।
सूत्री विभाजन के बीच किस अवस्था में गुणसूत्र विपरीत ध्रुवों की ओर गति करते हैं? तो प्रोफेज, मेटाफेज, टीलोफेज और एनाफेज। तो यह जो गति होती है वह किस प्रकार से होती है कि ध्रुवों की ओर जो गति होती है वो होती है एनाफेज के अंदर होती है। एनाफेज में अपन मानते हैं कि यह गति अपने को देखने को मिलती है। आगे देखिए दोस्तों इकसठ नंबर का जो अपना क्वेश्चन है, वृद्धि वलय यानी कि ग्रोथ रिंग्स किसकी क्रिया से बनते हैं? कैम्बियम, जाइलम, फ्लोएम और जाइलम और फ्लोएम दोनों। तो वृद्धि वलय किसकी क्रिया से बनते हैं? तो मुख्य रूप से अगर देखें वृद्धि वलय कैम्बियम की क्रिया से बनते हैं। ए ऑप्शन जो होगा वह इसमें क्या होगा? सही होगा। अगला क्वेश्चन सिक्सटी टू नंबर, परागण का अर्थ है। परागण का अर्थ की अगर अपन बात करते हैं तो परागण का मतलब होता है परागधानी से परागकण का वर्तिकाग्र पर जाना, क्या कहलाता है? परागण कहलाता है। ए ऑप्शन जो होगा वह सही होगा। सिक्सटी थ्री नंबर, अनिषेक फल वह है जिसमें होते हैं। अनिषेक फल वह होता है जिसमें क्या होते हैं? इसमें अपन मानते हैं कि बिना परागण और निषेचन क्या होता है? फल का निर्माण होता है। सी ऑप्शन सही होगा। एग्जाम्पल केला, अंगूर वगैरह एग्जाम्पल होते हैं। नेक्स्ट देखिए सिक्सटी फोर नंबर, परागकण क्या होते हैं? नर युग्मकोद्भिद, मादा युग्मकोद्भिद, नर बीजाणुद्भिद या मादा बीजाणुद्भिद। तो परागकण क्या होते हैं दोस्तों, इसकी बात करें तो नर युग्मकोद्भिद क्या होते हैं? परागकण होते हैं। नेक्स्ट सिक्सटी फाइव नंबर का क्वेश्चन देखिए, आवृतबीजी पादपों में भ्रूणकोष प्राय कैसा होता है? अगुणित, द्विगुणित, त्रिगुणित या किसी भी प्रकार का। तो आवृतबीजी पादपों में जो भ्रूणकोष होता है ना, वह प्राय कैसा होता है? द्विगुणित होता है, टू एन होता है। भ्रूणकोष क्या करता है? भ्रूण को पोषण प्रदान करता है और भ्रूण जो होता है एम्ब्रियो भ्रूण, वह त्रिगुणित होता है। अगला क्वेश्चन सिक्सटी सिक्स नंबर का देखिए, बीज किससे बनता है? भ्रूण, भ्रूणकोष, अंडाशय या बीजांड। तो बीज जो होता है वह किससे बनता है? वह बनता है बीजांड से बनता है, ओव्यूल से। निषेचन के बाद बीजांड से बीज एवं फल यानी ओवेरी से फल का निर्माण होता है। अगला क्वेश्चन सिक्सटी सेवन नंबर, एक ही पादप में एक पुष्प के परागकणों का दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर जाना क्या कहलाता है? तो दोस्तों यह अवस्था जो होती है उसे कहते हैं गीटोनोगेमी के नाम से जानते हैं, यानी कि एक ही पादप से एक पुष्प के परागकण का दूसरे पुष्प की वर्तिकाग्र पर जाना गीटोनोगेमी कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखिए सिक्सटी एट नंबर, सुपारी का खाने योग्य भाग कौन सा होता है? तो सुपारी का खाने योग्य भाग अपन मानते हैं भ्रूणपोष होता है। बी ऑप्शन एंडोस्पर्म सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए सिक्सटी नाइन, कौन सा फल नट फल कहलाता है? तो नट फल इनमें से देखिए मूंगफली, सुपारी, अखरोट या काजू। तो इनमें से नट फल कौन सा होता है? वो होता है काजू। डी ऑप्शन सही होगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, नारियल में खाने योग्य भाग कौन सा होता है? तो नारियल में खाने योग्य जो भाग होता है दोस्तों, ऑप्शन भ्रूणपोष, मध्य फल भित्ति, अंतः फल भित्ति और बाह्य फल भित्ति। तो इनमें से जो भ्रूणपोष होता है ना, वह क्या होता है, खाने योग्य भाग होता है। तो दोस्तों ये थे मोस्ट इम्पोर्टेंट अपने बीस क्वेश्चन मैंने आपको बताए जो प्रत्येक कंपटीशन एग्जाम की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है। क्वेश्चन अच्छे लगे हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं अगली क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।